आज सिर्फ बात सिर्फ दो किताबों की नहीं होगी जिसमें आपको ये पता चलेगा कि हमारे देश में हिपोक्रेसी की एक आ, ऐसी ऐसा एक स्टैंडर्ड सेट किया गया है जिसको सब क्रॉस करे जा रहे हैं। लेकिन पहले बात कर लेते हैं उस स्टोरी की, उसके आसपास की फिर कहानी बाद में डिस्कस करेंगे।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
Delhi Riots 2020, दिल्ली दंगों पे जो स्टोरी थी उसके बारे में जो फैक्ट्स थे, जो लोगों के इंटरव्यूज़ थे और बाकी मतलब जितनी सच्ची घटना पर आधारित चीज़ें थी, प्रूफ के साथ चीज़ें उस किताब में लिखी थी। जाहिर सी बात है कि अगर आप सच्चाई किसी को दिखाएंगे तो लोगों की जलेगी, और एक कहावत इसलिए फेमस नहीं है कि सच हमेशा कड़वा ही लगता है। तो वो किताब ब्लूम्सबेरी ने पब्लिश करने का ठेका लिया। उसके बाद उसने खुद ही backlash को देखने के बाद सेक्युलरिज्म और लिबरलिज्म दिखाते हुए उसके उसकी पब्लिशिंग को विड्रॉ कर लिया समय से पहले। क्यों विड्रॉ कर लिया, उसने उसका कारण भी दिया, आप उसका कारण सुनिए। लिखा है यहाँ पे, Bloomsbury India strongly supports freedom of speech but also has a deep sense of responsibility towards society. तो यहाँ ब्लूम्सबेरी ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाते हुए इस पब्लिकेशन को विड्रॉ कर लिया। अच्छा, और अब अगर आप Delhi Riots 2020 ढूंढते हैं अमेज़ॉन पे या फिर गूगल पे ढूंढते हैं कि ताकि अमेज़ॉन का लिंक आ जाए कुछ भी, तो आपको ये देखने को मिलता है। तो अभी आपको किताब नहीं मिलेगी, और अब देखते हैं आपको अमेज़ॉन पे कैसी कैसी किताबें मिलेंगी। और उनके पब्लिशर्स ने बिल्कुल चिंता नहीं की कि उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है सोसाइटी की तरफ, उसका क्या, उसका ख्याल रखा जाएगा या नहीं रखा जाएगा। तो आपको दिखाता हूँ अमेज़ॉन पे आपको कैसी कैसी किताबें मिलेंगी जिनका फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन से कोई लेना देना नहीं है, वो एक्टिवली मिलेंगी, उससे कोई हर्ट होता है, कोई गलत मैसेज जाता है, कोई समाज में या सोसाइटी में रॉन्ग डाटा स्प्रेड होता है, लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दिमाग में उनके भरी जाती है और एक एजेंडा चला जाता है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो किताबें आपको मिलेंगी। उनमें से पहली है इन्हीं सब मुद्दों के ऊपर, Shaheen Bagh from a protest to a movement by Zia us Salam. ठीक है, पाँच सौ तेईस रुपये की। मैं यहाँ की इनकी प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप जाके इनको अपना प्यार ज़रूर दे सकते हैं इनकी किताबों की रेटिंग्स के रूप में। खैर, दूसरी है Shaheen Bagh and the idea of India, ये लिखती हैं सीमा मुस्तफ़ा, सीमा मुस्तफ़ा जी और उनके समर्थक। उन आपको मैं बता दूं, शाहीन बाग ज़िंदगी में कभी भी आइडिया ऑफ इंडिया के बाल बराबर भी नहीं हो सकता, और ये आइडिया ऑफ इंडिया हो भी नहीं सकता भविष्य में, चाहे आपके थॉट प्रोसेस वाले जितनी जी जान लगा दें, बस इतना समझ लीजिए। एक और किताब है शाहीन बाग हूँ मैं, आपको सारे स्क्रीनशॉट्स दिख रहे होंगे और उनका रेट क्या है आप देख सकते हैं, और उनकी रेटिंग्स क्या है आप वो भी देख सकते हैं।
एक और किताब है the Tablighi Jamaat bye Zia उस सलम, जो आप पहले मैडम ने लिखी वो वाली। मैं ये ये सवाल उठाना चाहता हूँ जनता से और हमारे जो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो सो कॉल्ड इन सब चीज़ों की अथॉरिटीज़ रखते हैं या फिर परमिशन देते हैं कि कौन सी बुक मार्केट में रहनी चाहिए, कौन सी नहीं रहनी चाहिए, आ, वो जनता जो इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट रखती है किताबें पढ़ने में या फिर इन सारे मुद्दों में, पॉलिटिकल मुद्दों में, सोशल मुद्दों में, रिलीजियस मुद्दों में, तो आप लोग एक बात बताइए, ये जो सारी किताबें हैं जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं, जिन पे कभी कोई बैकलैश इनको नहीं झेलना पड़ा कि इनके पब्लिशर्स विड्रॉ कर लिए हों, क्या ये बहुत सेकुलर काम है? क्या ये बहुत लिबरल काम है? पहली चीज़। दूसरी चीज़, क्या ये फैक्चुअल डाटा रिप्रेजेंट करते हैं? क्या ये समाज में एक अच्छा मैसेज देते हैं? क्या ये देश की एक अच्छी तस्वीर बयां करते हैं? क्या ये जो इनका so called idea of India है वो देश के बाहर भारत की एक अच्छी इमेज देगा? मुझे तो नहीं लगता। मैं जनता से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अपना ओपिनियन मैं कितना भी दे सकता हूँ, आप अपना ओपिनियन कितना भी दे सकते हैं। ये जितनी किताबों का मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिखाया, आप इनको ढूंढिए, रिपोर्ट करिए, रेटिंग्स डाउन करिए। आपके हाथ में जो स्टेप है वो स्टेप लीजिए और इनको भी बैकलैश का सामना करना पड़े, इनको भी विद्रोह देखना पड़े इनकी किताबों के ऊपर, और इनको भी अपनी किताबें मार्केट से उठानी पड़े। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि जब इनके फेवर में कुछ नहीं होता ना, इन दंगाइयों के फेवर में कुछ नहीं होता, तो ये तो ये कछुआ छाप पंचर जोड़ने वाले लोग अपनी मानसिकता का ऐसा प्रयोग करते हैं, ऐसा विक्टिम कार्ड खेलते हैं और इनकी पार्टियों में ऐसी पकड़ है कि सही चीज़ को दबा ले जाएंगे और गलत चीज़ आपके सामने मार्केट में मिलती रहेगी, जैसा आपको स्क्रीनशॉट दिखाया है। और ये अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, इनको क्या मतलब है, इनको तो बिजनेस करना है। लेकिन ब्लूम्सबेरी ने अगर किसी तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाई है सोसाइटी की तरफ, उसको पता नहीं क्या लगता है क्या नहीं लगता है, या फिर वो बहुत अनजान है देश के समाज के पॉलिटिक्स से, उसको आ, तो उसको तो ये ठेका लेना ही नहीं चाहिए था कि वो पब्लिश करेगा। ये जो हमारे जो ऑथर्स हैं, जो जिन्होंने लिखी Delhi Riots 2020, ये लोग उनके पास गए ही क्यों, करवाया ही क्यों? क्या हमारे देश में पब्लिकेशन बाकी सारे मर गए? किसी भी छोटे पब्लिकेशन को दे देते, उसको थोड़ा फेम मिल जाता है इस controversy में, वो थोड़ा ऊपर आ जाता। लेकिन आपने एक ऐसे को चुना जिसके हमें इतना भी बूता नहीं है कि थोड़ा बैकलैश सहने के बावजूद मार्केट में आने तो दे किताब। जनता डिसाइड करेगी या ये दो कौड़ी के इंटेलेक्चुअल्स डिसाइड करेंगे? खैर, किताब कुछ सो कॉल्ड चंद गिने चुने इंटेलेक्चुअल्स, लिबरल्स, सेकुलर्स, इस्लामिस्ट, जिहादी, इन सब के लिए नहीं लिखी जाती है कि इनको तकलीफ़ है कि नहीं है, इनकी राय ले ली जाए। किताब एक पूरे मार्केट के लिए लिखी जाती है और मार्केट रेट करता है, वो डिसाइड करता है। तो अब जनता के ऊपर है कि किस किताब से किसका सेकुलरिज्म, किसका सेंटिमेंट, किसका freedom of speech, freedom of expression hurt हो रहा है, ये जनता डिसाइड करेगी ना।
सिर्फ मेरे किसी चीज़ के नापसंद करने से अगर आप पूरी मार्केट से वो चीज़ हटा दें तो जो एन नंबर ऑफ सिटीजन्स हैं उनका क्या, उनके फ्रीडम का क्या, उनके थॉट प्रोसेस का क्या? उन्होंने तो, उनको तो पता भी नहीं कि उस किताब में लिखा क्या है। जस्ट because तुमको खतरा है, तुमको डर लगता है कि तुम्हारी सच्चाई बाहर आ जाएगी, तुम्हारा एजेंडा, प्रोपेगेंडा और ये जो पूरा सीक्वेंस चल रहा है ना, दिल्ली, यूपी, बैंगलोर, ये सब चीज़ें करने का, ये एक्सपोज हो जाएगा, सारे फैक्ट्स सामने आ जाएंगे, सारी जिहादी मानसिकता सामने आ जाएगी। तो तुम्हें प्रॉब्लम है, तुम्हें लगता है तुम अपने स्टेप्स ले रहे हो, गलती अगले की है कि आ, उसको अपने सो कॉल्ड रेपुटेशन की चिंता है और उसने वापस ले लिया। अब देखना यह है कि किसी और पब्लिकेशन के द्वारा पब्लिश कराया जाता है, कोई लीगली आ, कोई कोर्ट वोर्ट से ऑर्डर लेके कुछ काम कराया जाता है, नहीं है, मुझे नहीं पता भी कैसे बुक वापस मार्केट में आएगी। लेकिन अब जनता के ऊपर है कि वो अपना रिएक्शन दे, चाहे ट्विटर पे, चाहे जैसे जिस माध्यम से जनता रिएक्शन दे, जनता समर्थन में आए। अगर उसको लगता है कि बुक मार्केट में आनी चाहिए, लोगों के सामने सच्चाई आनी चाहिए, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, in the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो share करो, दबा के शेयर करो।
Legacies, family, wait and see, look like a panda.